अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे आलूओं से बहुत ही मज़ेदार सी recipe, जिसके लिए चाहिए होगी गाजर आ धा कप, शिमला मिर्च भी ले लेंगे आ धा कप। इसके अलावा हमने प्याज ले लेनी है आ धा कप, डाली तो हमने पूरा कप दिखाई है लेकिन यूज़ हमने आ धा कप के करीब करनी है। टमाटर ले लेंगे दो मीडियम साइज़ के अंदर से पल्प निकाल के। इसके अलावा ले लेते हैं मैदा। मैदा लेंगे हम एक पूरा कप, जितना यूज़ करेंगे वो उसके हिसाब से डालेंगे। यहाँ पर एक चम्मच के करीब Chat masala था, उबले हुए आ धा किलो आलू हैं, कुटी हुई लाल मिर्च और नमक है। चलिए तो जल्दी से recipe शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने आलूओं को अच्छे से मिक्स कर लेना है, हाथों की मदद से करें या किसी टूल की मदद से करें, ये आप पे डिपेंड करता है। अब आलूओं को डालेंगे एक बड़े से पैन में या बड़ा सा बाउल ले लें, जो भी अवेलेबल है उसमें डालें, क्योंकि हमने इसमें डालनी है कुछ सब्जियां जिससे हो जाएगा इसका वज़न ज़्यादा, तो वो हमें थोड़ा खुला बर्तन चाहिए। अब डाल लेते हैं गाजर। गाजर डाली है मैंने पचास ग्राम, शिमला मिर्च ले लेते हैं पचास ग्राम, प्याज ले लेते हैं पचास ग्राम, यहाँ पर ज़्यादा है लेकिन हम आधी इस्तेमाल करेंगे। टमाटर ले लेते हैं पचास ग्राम, अंदर से पल्प और बीज सब कुछ निकला हुआ है। हाथों की मदद से अच्छे से मिक्स कर लें। हाथों की मदद से जितना अच्छा मिक्स होता है उतना अच्छा चम्मच से मिक्स नहीं होता, तो कोशिश किया करें कि अपने हाथों का इस्तेमाल किया करें, इससे अच्छा टेस्ट भी आता है। इसके अलावा शामिल कर लेते हैं इसमें मैदा। मैदा हम शामिल करेंगे थोड़ा थोड़ा करके, क्योंकि हमने इसे एक पेस्ट बनाना है तो कहीं मैदा ज़्यादा या कम ना हो जाए, इसलिए हम थोड़ा थोड़ा करके शामिल करेंगे। हाथों की मदद से मिक्स करें। जब आपको लगे कि ये पेस्ट एक थिक आज हो चुका है और ये एक अच्छी शेप ले ले सकता है, तो आपने मैदे को स्टॉप कर देना है। यहाँ पे मुझे लग रहा है कि मेरा पेस्ट थोड़ा सा और थिक होना चाहिए, तो मैं इसमें मैदा बाकी भी शामिल कर लूँगी। ये तकरीबन मैंने मैदा डाल दिया है एक प्याली के करीब आ धा किलो आलूओं में। इससे एक बहुत ही टेस्टी सी recipe बनती है जिसको हम कहते हैं टेस्टी potato square pizza. बहुत ही यमी बनता है, कम वक्त में बनता है और बहुत ही कम ingredients के साथ। इसमें डाल लेते हैं कुटी हुई लाल मिर्चें और नमक भी। Chat masala डाल लें या डाल लें कोई चिकन मसाला जो आपके घर में अवेलेबल है। इसमें आप मनपसंद सब्जियों का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, क्योंकि ये आप खुद बना रहे हैं इसलिए इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप इसमें क्या शामिल कर रहे हैं। हेल्दी से हेल्दी चीज़ें डालें, चाहे तो चिकन भी ऐड करें। तीस मिनट तक का रेस्ट दे लें। एक पैन में सबसे पहले आपने ऑयल गर्म करना है। ऑयल ले लें, आ धा कप के करीब ऑयल है। मीडियम फ्लेम पे हम इस ऑयल को गर्म करेंगे। दूसरी तरफ हमारा पेस्ट आधा घंटा हो चुका है, तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले हाथों पे लगा लेंगे ऑयल, ताकि हमारा जो पेस्ट है वो हाथों के साथ ना चिपके और हम मनपसंद चाहें तो शेप दे सकें इसे। ये पेस्ट अब इतना थिक है कि आप इसे जो चाहें शेप दे सकती हैं। मैं इसे square शेप दूंगी। इसे आप चाय के साथ या बच्चों को एज अ नगेट्स भी दे सकते हैं। इसके अलावा आप इसे नाश्ते में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये झटपट से और टेस्टी recipe बनती है, तो आप लोगों ने ज़रूर बनानी है और मुझे बताना है कि कैसी बनी। यहाँ पर अब हम इसे पैन में डालेंगे। अगर आपकी शेप में कोई गड़बड़ हो तो पैन में डालने के बाद भी शेप को ठीक किया जा सकता है, जैसे कि मैंने किया है। अब यहाँ पर मैंने तीन स्लाइसेस और डाल दिए हैं। अब इन्हें हल्की आंच पे पकने देंगे।
पाँच से छः मिनट के बाद हम इसकी साइड चेंज करेंगे। ये नीचे से लाइट ब्राउन हो चुके हैं। लाइट ब्राउन होने के बाद आपने इसकी साइड चेंज करनी है। यहाँ पर दूसरा भी हो चुका है तो हम दूसरे की भी साइड चेंज कर देंगे। इसी तरह बारी बारी हम साइड चेंज करेंगे। और अगर आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा क्रिस्पी बनाना चाहती हैं तो ज़्यादा टाइम के लिए इसे फ्राई करें और आंच कम रखें, क्योंकि ज़्यादा आंच पे ये जल तो जाएंगे लेकिन अंदर से कच्चे रह जाएंगे। हल्की आंच पे पकाएं, ये क्रिस्पी बनेंगे, बहुत ही टेस्टी बनेंगे। बनाने के बाद मुझे ज़रूर बताएं। अगर चैनल पर नहीं हो तो जल्दी से सब्सक्राइब करें और उसके बाद एक छोटा सा बेल आइकन होगा, उसे प्रेस किया करें ताकि जैसे मैं न्यू वीडियो डालूँ आपको नोटिफिकेशन आ जाए। लीजिए, मज़ेदार गर्मा गर्म potato square sandwich तैयार हैं। पसंद आए तो लाइक करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।